अब जो लास्ट देखते हैं स्टैटिक टाइप का वेरिएबल। स्टैटिक टाइप का वेरिएबल क्या है, जैसे हमें पता है कि कोई भी फंक्शन हमने जब कॉल किया और जब उसका जो एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो गया और जब कंट्रोल दोबारा कॉलिंग फंक्शन के पास जाता है तो जितने सारे वेरिएबल्स हैं वो सारे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। लेकिन जो अगर static variable है तो उसका जो वैल्यू होता है रिटेन मतलब कर सकते हैं और वो उसका जो वैल्यू है डिस्ट्रॉय नहीं होता है। तो अगर कोई भी फंक्शन में अगर कोई वेरिएबल स्टैटिक है तो उसका वैल्यू हम कभी भी एक्सेस कर सकते हैं, इवन कि हमारा फंक्शन कॉल कंप्लीट भी हो गया तो भी उसका वैल्यू उसमें एग्जिस्ट करता है। और इसको इन, कैसे डिफाइन करते हैं, तो अगर कोई भी वेरिएबल को स्टैटिक बनाना है जस्ट उसके आगे हम स्टैटिक मेंशन कर देंगे, वो हमारा वेरिएबल स्टैटिक हो जाएगा। एक और बात है कि अगर इनिशियलाइजेशन है कहीं स्टेटमेंट वैल्यू में कुछ इनिशियलाइज कर रहे हैं तो वो एक ही बार चलेगा, ऐसा नहीं कि बार बार अगर फंक्शन कॉल हो रहा है तो बार बार उसमें असाइन होगा, नहीं। स्टैटिक के केस में वो बस एक ही बार इनिशियलाइज होगा। दूसरी बात और है कि अगर उसमें हमने कोई भी वैल्यू इनिशियलाइज नहीं किया तो उसमें ज़ीरो से इनिशियलाइज हो जाता है और वो एक ही बार होगा। अब इसका एक एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे क्या वॉइड फंक्शन, एक फंक्शन हमने लिया स्टैटिक इंटीजर, बी में हमने थ्री दिया और दोनों को इंक्रीमेंट कर रहे हैं। अब मैंने क्या बताया कि ए ए में हमने कोई वैल्यू नहीं दिया, अगर यहाँ पे दे सकते हैं इक्वल टू सिक्स सेवन जो भी दिल करे, लेकिन अगर नहीं दिया हमने तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। अब यहाँ पे A plus plus B plus plus, अब यहाँ पे हमें बार बार हम प्रिंट कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या होगा कि एक बार मैंने फंक्शन कॉल किया, तो जब फंक्शन कॉल किया तो यहाँ पे क्या आएगा, फर्स्ट टाइम है, तो फर्स्ट टाइम आने के बाद यहाँ पे जो है ए में हमारा ज़ीरो आ गया और यहाँ पे बी में हमारा थ्री आ गया, थ्री आया और ज़ीरो आया, इनिशियलाइज हुआ। तो ए में यहाँ पे क्या हो गया, ए में कितना हो गया, वन हो गया। यहाँ पे बी, इसको मैं बी यहाँ कट कर देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ बी थ्री। हाँ, तो यहाँ पे क्या हो गया, ए में ज़ीरो हो गया, ए प्लस प्लस तो यानी कि वन हो गया, और बी में कितना हो गया, यहाँ पे फोर हो गया। अब यहाँ पे प्रिंट क्या करेगा, ए का वैल्यू कितना है वन और बी का वैल्यू फोर, प्रिंट हो गया। फिर यहाँ पे कंट्रोल, ये कंप्लीट हो गया, ये कंट्रोल अब यहाँ पे ये इसका एग्जीक्यूशन ख़त्म, यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे जब आया तो ये वैल्यू हमारा प्रिंट कर दिया। फिर दोबारा से फंक्शन कॉल होगा, तो दोबारा से जब कॉल होगा तो यही मैं ये जो लाइन होगा ये एक ही बार एग्जीक्यूट होना था जो हो चुका, अब ये दूसरी बार एग्जीक्यूट नहीं होगा स्टेट ये वाली लाइन।
और उसके बाद इंटीजर दोबारा से अब ये फिर दोबारा से बी क्रिएट होगा और बी में वैल्यू जो वो बी ख़त्म हो गया, फिर दोबारा से एक वैल्यू बी होगा और थ्री होगा, लेकिन ए ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, ये हमारा डिस्ट्रॉय नहीं होगा। और ए प्लस प्लस करेंगे तो ये टू हो जाएगा और बी में कितना है थ्री, तो फोर। तो पहली बार हमारा क्या आउटपुट आया था वन थ्री, नहीं ज़ीरो था, ज़ीरो और थ्री आया था। सेकेंड टाइम क्या होगा, ए में हमारा वैल्यू कितना है टू थ्री आएगा। फिर इसी तरीके से थर्ड टाइम जब कॉल होगा तो ए का वैल्यू थ्री हो जाएगा और बी का वैल्यू फिर दोबारा से क्रिएट होगा। तो ये हम देख रहे हैं कि जो स्टैटिक है ये वैल्यू हमारा डिस्ट्रॉय नहीं हो रहा, ये एग्जिस्ट कर रहा है, यानी कि जब तक हमारा प्रोग्राम रन करेगा तब तक static variable एग्जिस्ट करेगा। तो मेरा ख्याल से स्टैटिक का भी कॉन्सेप्ट क्लियर। एग्जाम्पल जितने सारे हैं आप उसको एक बार रन करो, सारे जो भी कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाएंगे।